दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar bihar. देखिए, छोटी स्नेक हेड या गरई मछली जिसको बोलते हैं, उसको शिकार करने के लिए ख़ास तौर से तालाब में या ठहरे हुए पानी में, तो उसको शिकार करने के लिए ग्राउंड बेट डाला जाता है। ग्राउंड बेट डालने से यानी चराई डालने से मछली इकट्ठा हो जाती है और कम समय में ज़्यादा मछली का शिकार हो जाता है। इस वीडियो में आप देखिए, इस तरह की गरई मछली का शिकार करना चाहते हैं तो इसके लिए एक बेहतरीन तरीका है। आप चाहे धान के खेत में शिकार कीजिए या ठहरा हुआ पानी में शिकार कीजिए, तालाब में। तो ग्राउंड बेड कैसे बनाएंगे दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूँ। ये एक बार बना लीजिए और आपको साल भर तक ये काम आएगा। आपको करना यह है कि आपको थोड़ा सा मिट्टी लेना है, मैं थोड़ा कम बता रहा हूँ। आपको एक मुट्ठी एक मुट्ठी मिट्टी ले लेना है और चार पांच pothiya machhli चाहिए आपको। दोस्तों, मिट्टी बारीक होना चाहिए, बारीक होगा तो आसानी होगा। तो करना यह है कि आपको pothiya machhli को पीस करके पेस्ट जैसा बना लेना है और मिट्टी में मिला लेना है। मिलाने के बाद से ध्यान रखना है कि हाथ में कांटा नहीं चुभे। उसके बाद से थोड़ा सा पानी डाल करके उसको गूंध लेना है मिट्टी को और गोल गोल लड्डू या गोली के जैसा बना लेना है। उसके बाद से आप क्या करेंगे, इसको सुखा लेंगे। सुखा करके प्लास्टिक में अच्छा से इसको बंद कर लीजिएगा। ध्यान रखना है अच्छा तरीका से सूखा हुआ होना चाहिए। जहाँ भी आपको शिकार करना है, चाहे धान का खेत हो या तालाब हो या स्लो चलता हुआ पानी है, वहाँ आपको ये गोली या लड्डू डाल देना है पानी के अंदर, थोड़े थोड़े दूर पर डालना है। अगर धान का खेत में शिकार कर रहे हैं तो, क्योंकि धान के खेत में एक जगह आप, आप शिकार नहीं करते हैं। अगर ठहरा हुआ पानी है तो चार पांच लड्डू डाल दीजिए पानी के अंदर, यानी कि चार पांच मिट्टी का गोली जो बनाया आपने वो डाल दीजिए। डालने के बाद से दस मिनट बाद वहाँ बहुत सारी मछली इकट्ठा हो जाएगी, क्योंकि ये जो मछली का स्मेल है ना, pothiya machhli का जो मिट्टी के अंदर आपने मिलाया है, वो गरई मछली या snake head machhli को नेचुरल चारा के जैसा फील होता है और वो बहुत तेज़ी से वहाँ आ जाती है। तो दोस्तों, इस तरीका से चार चराई बनाइए और आसानी से शिकार कीजिए। दोस्तों, तो ये बहुत अच्छा तरीका है ग्राउंड बेट बनाने का। एक बार बनाइए, हमेशा आप जब भी इस्तेमाल करना चाहें दो चार गोली या लड्डू पानी के अंदर डाल दीजिए, दस मिनट के बाद शिकार कीजिए। ये नेचुरल चारा के जैसा महसूस होता है मछली को और आसानी से शिकार होता है। बार बार ग्राउंड बेट देने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप दो तीन दिन पर शिकार करना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए कि बार बार हर रोज़ थोड़ा थोड़ा एक जगह ये जो चराई आपने बनाया है पानी के अंदर डालिए, बहुत सारी मछली वहाँ इकट्ठा रहती है। दोस्तों, इस तरीका से शिकार किया जाता है, बहुत आसान तरीका है शिकार करने के लिए। आप चारा में कुछ भी लगा सकते हैं जो snake head machhli खाती है। इस चैनल पर बहुत सारा वीडियो है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके दोस्तों, Sundar bihar देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।